bleach के अंदर हॉलोस और जो लॉस्ट स्पिरिट्स होती हैं, उन्हें सिनिगामी सोल सोसाइटी के अंदर भेजने का काम करते हैं ताकि ह्यूमन वर्ल्ड के अंदर बैलेंस को मेंटेन करा जा सके। और सभी सोल्स को एक पैसेज से गुजरना पड़ता है, जो पैसेज हमारे ह्यूमन वर्ल्ड और सोल सोसाइटी को कनेक्ट करता है, जिसे डंगाई कहा जाता है। और इसमें से कभी एक नॉर्मल ह्यूमन क्रॉस नहीं कर सकता है और ये सोल सोसाइटी के अंदर कितनी सोल्स आएंगी और कितनी सोल्स बाहर जाएंगी, ये हमेशा से इंडिपेंडेंट एक्शन नहीं हुआ करता था, क्योंकि हमारे सोल सोसाइटी को कंट्रोल करने का काम एक एंटिटी करती थी जिसे सोल किंग कहा जाता था, जिसने ये जिम्मेदारी ली थी कि वो इस दुनिया को बचाएगा। अब आज की वीडियो के अंदर हम बेसिकली जानने वाले हैं कि ये हमारा सोल किंग आखिर था कौन, इसका ओरिजिन क्या था और इसको सील क्यों किया गया था, और तो और इसके कुछ पार्ट्स को डिफरेंट डिफरेंट जगह पे भेज दिया गया था, तो ऐसा करने के पीछे क्या वजह थी वो भी हम आज ही की वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो काफी ज्यादा एंटरटेनिंग होने वाली है, तो एंड तक जरूर बने रहना। चलिए इसे शुरुआत से शुरू करते हैं। bleach के अंदर हमने तीन डिफरेंट वर्ल्ड देखे हैं, जैसे कि soul society, human world and Hueco Mundo. लेकिन पहले के टाइम में ये तीनों अलग-अलग नहीं हुआ करते थे, सिर्फ एक ही रेल्म एग्जिस्ट करती थी जिसके अंदर सोल्स एंड हमारी ह्यूमंस को एग्जिस्टेंस में रहा करते थे। लेकिन एक दिन इनके बीच में से सोल किंग अपीयर होता है और एक एक करके सभी हॉलोस को मारना शुरू कर देता है। अब इस एक्ट के पीछे उसके पास एक बहुत अच्छी खासी वजह होती है, क्योंकि ड्यूरिंग प्रीमोर्डियल रेम जिसमें सिर्फ सोल्स एग्जिस्ट करती थी और उस एज को ही हमारी प्रीमोर्डियल एज कहा गया था, जहां एक फिक्स पीरियड ऑफ टाइम के बाद हमारी जितनी भी सोल्स होती थी वो हॉलोज में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती थी। लेकिन इस टाइम में भी हमारा हेल एग्जिस्ट करता था, जबकि लाइफ एंड डेथ का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं था उस समय भी। तो थ्योरीज के अकॉर्डिंग तो ऐसा कहा जाता है कि हेल इसलिए एग्जिस्ट करता था क्योंकि उसके अंदर एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल डीमन बीस्ट एग्जिस्ट करता है, जो हमें हेल आर्क की वन शॉट मांगा में भी अपीयर होते हुए देखने को मिलता है। आप इसे ऐसे समझ सकते हो कि एक सिक्के के दो पहलू हैं, जिसमें से एक हमारा सोल किंग है तो दूसरा हमारा हेल में एग्जिस्ट करने वाला पावरफुल डीमन, और इन दोनों को ही एक पावरफुल आइडेंटिटी ने बनाया था ताकि वो हॉलोस को कंट्रोल कर सके और स्टेबिलिटी को मेंटेन कर सके। खैर बैक टू the topic, जो हॉलोस अपीयर हो रही थी वो हमारी दूसरी सोल्स को खाने लगती हैं, जिसकी वजह से एक बहुत ज्यादा बड़ी जायंट हमें हॉलो देखने को मिलती है, जिसे नाम दिया गया मैनोस। और मैनोस अपनी भूख मिटाने के लिए बहुत ही ज्यादा सोल्स का कंजम्पशन करने लगी थी। तो एक तरह से ऐसा मान लो कि अगर मैनोस को रोका ना गया तो इस पूरी दुनिया के ऊपर सिर्फ एक जायंट मैनोस ही देखने को मिलती है हमें आगे जाके। और इस चीज को नेचर खुद से ही रिजेक्ट करने लगा था, इसलिए एक सोल बॉर्न होती है जो इन्हें रोकने का काम करने लगी थी, जिसे ही सोल किंग कहा जाने लगा, जो एक तरह का नाइट था जो सभी को इस खतरे से बचाने के लिए बॉर्न हुआ था। अब जिस टाइम पीरियड के दौरान में हमारा सोल किंग अपीयर हुआ था या फिर बॉर्न हुआ था, उसी टाइम पीरियड में हमारा इचिबे भी बॉर्न हुआ था। मीन्स ये इन्फॉर्मेशन मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसका आगे यूज होने वाला है। अब हमारे सोल किंग ने सभी मैनोस को डिफीट कर दिया और उनको सैंड ऑफ रेशी में कन्वर्ट कर दिया। ये वही सैंड है जो हमें ह्यूको मोंडा के अंदर देखने को मिलती है, जिसके बाद सोल किंग सभी हॉलोज को खत्म करने लगे ताकि इस खतरे से सभी ह्यूमंस को बचाया जा सके, जो आज हमारे क्यूंशी भी करते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन इतनी सारी हॉलोस का डिस्ट्रक्शन इम्बैलेंस क्रिएट करने लगता है, जो सिनेगामी नोटिस कर लेते हैं। वैसे हाँ, उस टाइम पे सिनेगामी नहीं हुआ करते थे, तो आप ये कह सकते हो कि कुछ लोगों ने नोटिस कर लिया था, क्योंकि उनका ऐसा मानना था कि हमारे हॉलोस के पास भी इक्वल राइट्स हैं जिंदा रहने के लिए और उन्हें ऐसे खत्म कर देना सही नहीं है। तो पांच फैमिली सोल किंग को रोकने के लिए खड़ी हुई थी, जो आगे जाके नोबल फैमिलीज कही जाने लगी, जहां हर किसी के अपने अपने मोटिव्स थे सोल किंग को रोकने के लिए या फिर उसे अपोज करने के। जैसे कुचिकी के जो एंसेस्टर थे वो चाहते थे कि लोगों के बीच में एक हायरार्की होनी चाहिए ताकि उनके बीच का जो बैलेंस है वो बना रहे। शिहोन क्लैन के एंसेस्टर फॉर्म करना चाहते थे एक large circulation to advance this stagnant world. Shiba के एंसेस्टर एक्सप्लोर करना चाहते थे प्यूरिफिकेशन ऑफ हॉलोस ताकि उन्हें भी ठीक किया जा सके, ना कि उन्हें पूरी तरीके से खत्म किया जा सके। वहीं सुहाया शीरो के एंसेस्टर को डर था कहीं सोल किंग उन सभी को खत्म ना कर दे। और हमारा फिफ्थ क्लैन था हमारा कासो मियोजी क्लैन, जो हमारे केओस के लिए एक पिट क्रिएट करना चाहते थे जिसमें वो सब चीजें फेंक सके, काइंड ऑफ अ हेल। अब देखो मोटिव सबके अलग अलग थे, लेकिन इन सभी मोटिव्स का एक ही कॉमन सॉल्यूशन उस टाइम पे निकल रहा था, जो था वर्ल्ड का सेपरेशन, जहां फिजिकल वर्ल्ड होगा ह्यूमंस के लिए, सोल सोसाइटी होगा सोल्स के लिए और हमारा हॉलोस के लिए होगा ह्यूको मोंडा। लेकिन इस चीज को ये अपनी पावर से पॉसिबल नहीं कर पा रहे थे, जबकि ये अपनी पावर्स को मिलाकर बहुत ज्यादा पावरफुल ऑलरेडी थे, फिर भी ये चीज इनसे नहीं हो रही थी। तो इन्हें एक ऐसी आइडेंटिटी चाहिए थी जो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो, जिसके पास ये पावर हो, ताकि वो वर्ल्ड के सेपरेशन को पॉसिबल कर सके। तो ये इचिबे की हेल्प लेके सोल किंग को टारगेट करते हैं और उन्होंने उसी की पावर से तीन डिफरेंट वर्ल्ड बनाया, जिसमें थे हमारे Hueco Mundo, soul society and human world, जिसपे सोल किंग ने भी कोई भी तरीके का रेजिस्टेंस शो नहीं किया। मतलब वो इतना ज्यादा पावरफुल था कि वो इन्हें इजीली डिफीट कर सकता था, लेकिन उसने खुद को कैप्चर होने दिया ताकि ये चीज हो सके। अब सोल किंग इतना ज्यादा पावरफुल था जिसकी वजह से सिनेगामी को अभी भी डर था कि कहीं सोल किंग का मन दोबारा चेंज ना हो जाए और वह दोबारा खड़ा होके इन लोगों को मार ना दे। इसलिए वो क्या करते हैं, उसके जितने भी बॉडी पार्ट्स है या फिर इंटरनल ऑर्गन्स है उनको अलग करके उन्हें डिफरेंट वर्ल्ड में स्कैटर कर देते हैं ताकि वो उनके सामने खड़ा ना हो सके, क्योंकि उसका हर एक बॉडी पार्ट्स बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग एबिलिटी को पोजेस करता था। जिसके बाद उसकी जो बॉडी है उसे एक क्रिस्टल प्रिजन के अंदर सील कर दिया गया और इस सील प्रिजन को उसी के पैलेस में रखा गया जिसकी रखवाली स्क्वाड जीरो करता है। अब ये चीज देखो एग्जैक्ट हुई कब ये बताना तो बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि ये चीज हमें बताई नहीं गई है एग्जैक्टली, लेकिन हाँ bleach की टाइमलाइन से ये थाउजेंड ईयर्स पहले ही हुआ था और ये था सोल सोसाइटी का ओरिजिनल सिन, क्योंकि वो सोल किंग की बॉडी को यूज करते हैं एज अ बैटरी, जिससे वो इन तीनों वर्ल्ड को चलाने का काम करते हैं और आगे जाके इचिगो एंड यावाच इसको खत्म करते हैं। तो ये था हमारे सोल किंग का ओरिजिन और उसको सील करने का रीजन। अब अगली चीज जिसपे हमें बात करनी है वो ये कि हमारे जितने भी सिनिगामी थे उन्होंने क्यों बॉडी पार्ट्स को अलग किया था या फिर क्या ऐसे रीजन थे। तो देखो उसका हर एक बॉडी पार्ट्स एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल एबिलिटी को पोजेस करता था और अपने आप में ही एक अलग आइडेंटिटी को भी, जैसे कि उसका जो राइट हैंड था उसे हागी कहा गया था, जो एक क्लिंच्ड फिस्ट की तरह देखने को मिलता है, जिसकी बैक पे एक आई होती है और उसके पास एबिलिटी थी कि वो गवर्न कर सकता था स्टैग्नेशन एंड स्टिलनेस को, जिससे वो किसी की भी development, growth process and change को रोक सकता था, जिसे ईस्टर्न रुकोंगाई सेक्शन में गॉड की तरह पूजा जाता था, क्योंकि इसने जुशीरो ओकिटाकी की लंग डिसीज को हील किया था और उससे वो किसी की भी बीमारी को रोक सकता था और इससे वो किसी की भी बीमारी को रोक देता था जो भी उसके पास आता था, जिसके बदले में वो उसे अपनी एक बॉडी के पार्ट को ऑफर करता था। और इसके पास एक और एबिलिटी थी कामिकाके, जो अगर एक्टिवेट हुई तो वो अपने होस्ट की पूरी बॉडी को टेक ओवर कर सकता था। और कमाल की बात कि वो ऑलमाइटी की नजरों से भी बच सकता था। इसके पास ये भी एबिलिटी होती थी कि ये अपने आप को छुपा सकता था, इसलिए ये कभी यवाच को दिखाई नहीं दिया था। अगला है उसका लेफ्ट हैंड, जिसे परनीडा प्रंकजस कहा गया था, जो गवर्न करता था प्रोग्रेशन एंड एडवांसमेंट को। मींस इसका मतलब है कि वो इवोल्यूशन को एक्सेलरेट कर सकता था। और कमाल की बात कि वो भी एक क्विंसी था जिसके large grey skin hand like body थी विद टू ग्लोई आईज, जो उसे व्हाइट क्लोक से कवर करने में हेल्प करती थी और अपनी एबिलिटी से वो किसी भी पावर लेवल को एक्सपोनेंशियली जिसे भी वो छूता था और रीजनरेशन भी कर सकता था। मतलब सेवरल टाइम अगर उसकी बॉडी को अगर काट दो तो वो हर एक हिस्से से दोबारा खड़ा हो सकता था। और दूसरी एबिलिटी थी उसके पास रेप्लिकेशन की, जिससे वो किसी भी सिनिगामी के कैप्टन से कहीं ज्यादा पावरफुल था, क्योंकि वो किसी की भी टेक्निक को कॉपी कर सकता था। और तो और वो अपनी बॉडी की शेप को कंटिन्यूअसली मैनिपुलेट भी कर सकता था और उसे रिप्रोड्यूस भी कर सकता था। तो हाँ, ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। और अगला है सोल किंग का हार्ट, जो आगे जाके गिरार्ड वल्काई के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है, जिसके पास muscular physique, raw power and immense strength देखने को मिलती है, जो यावाच का एक तरह का सबॉर्डिनेट था। मींस ये भी एक क्विंसी ही था और ये अपने पास एक शील्ड एंड स्वॉर्ड को पोजेस करता था, जिसकी बैटल अभी हमें कोर थ्री या फिर कोर फोर में केनपाची के साथ देखने को मिलने वाली है। और इसके पास भी रीजनरेट करने की एबिलिटी थी और इसकी एबिलिटी एक और थी जो थी मिरेकल, जिससे ये किसी भी चीज को पॉसिबल कर सकता था। मतलब अगर लोग कुछ सोच रहे हैं तो उस चीज को ये रियलिटी में कन्वर्ट कर सकता था और इसके ऊपर जितना ज्यादा डैमेज पहुंचेगा ये उस डैमेज को अपनी पावर के अंदर कन्वर्ट कर सकता है और ये अपने बॉडी के साइज को भी मैनिपुलेट कर सकता है। तो इन बॉडी पार्ट्स के बारे में हमें ऑफिशियली बताया गया है, लेकिन हाँ कुछ अजम्पशंस के अकॉर्डिंग या फिर कुछ थ्योरीज के अकॉर्डिंग हमारे जो सोल किंग का ब्रेन था वो वही कैरेक्टर है जिसके साथ हमारे अभी कोर टू के अंदर हमारे केनपाची ने फाइट करी थी, जिसे डिफीट करना बहुत ज्यादा मुश्किल था। अब आपके दिमाग में ये चीज आ रही होगी कि हमारा सोल किंग कितना ज्यादा पावरफुल था। जो पावर थी वो ऑलमाइटी के बहुत ज्यादा करीब थी, क्योंकि उसके पास ट्रू ऑमनीपोटेंस एंड ऑमनिसेंट की एबिलिटी थी और इसके अलावा उसके पास ओकेन बेस्टोमेंट भी एबिलिटी थी जिसकी हेल्प से वो सिनिगामी को क्रिएट और मॉडिफाई भी कर सकता था, जो आज हमें एज अ रॉयल गार्ड्स के रूप में देखने को मिलते हैं, जो सोल किंग पैलेस की रखवाली करते हैं। और ऑल माइट होने की वजह से वो फ्यूचर को देख सकता था और उसे ऑल्टर भी कर सकता था, जहां ये एबिलिटी हमारी आवाज के पास भी देखने को मिलती है, क्योंकि वो भी सोल किंग को अपना फादर रेफर करता है। अब सोल किंग ने खुद को कैप्चर क्यों होने दिया, इसका देखो कोई स्पेसिफिक आंसर तो नहीं है, लेकिन हाँ हम ये अज्यूम कर सकते हैं कि उसने जितनी भी पॉसिबिलिटी हो सकती थी फ्यूचर की, जिसमें से जो उसे मल्टीपल टाइम्स ऑफ आंसर मिले होंगे, उसमें से शायद ये वाला उसका बेस्ट होगा जिसमें बहुत सारी चीजें वो पॉसिबल कर पा रहा होगा और शायद यही दुनिया के लिए ज्यादा अच्छा रहा होगा। Kind of it was necessary for the betterment of the future, इसलिए उसने किसी भी तरीके का रेजिस्टेंस शो नहीं किया था। तो हाँ, आज के लिए बस इतना ही। अब देखो ये वीडियो बनाने का मेरा एज सच शुरुआत से कोई प्लान था नहीं, क्योंकि मैंने bleach की मांगा नहीं पढ़ रखी थी और मैं उसे पढ़ना भी नहीं चाहता था, क्योंकि सिर्फ दो ही कोर बाकी हैं, तो मैं उसको एंजॉय करना चाहता था in the form of anime. लेकिन हमारे एक दोस्त के मल्टीपल कमेंट स्पैम की वजह से मुझे ये करना पड़ा। तो मैं होप करता हूं कि आपको ये मेहनत जरूर पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक जरूर करते जाना, और अगर आपको ऐसे ही bleach से रिलेटेड जैसे कि उसकी हेल मांगा में क्या हुआ था और भी बहुत सारे ऐसे सवाल हैं, तो अगर आप वो भी देखना चाहते हो तो इस वीडियो पे कम से कम 20 से 30 लाइक अगर आ जाते हैं तो मैं हाँ bleach की नेक्स्ट वीडियो भी जल्दी लेके आऊंगा। बाकी मिलते हैं किसी और कमाल की वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड thanks for watching.